Dear friends, the Bible says, delight yourself in the Lord and He will give you the desires of your heart. Delighting in God means eagerly looking forward to spend time with God. लेकिन परमेश्वर के साथ सुखी होने का मतलब है उसके साथ आननपुरुवक समय बिताना. The first thing we should do is to seek the happiness in God. सबसे पहली चीज़ हमें ये करनी है कि हम परमेश्वर में अपनी खुशी को ढूड़ें. In Isaiah 58.14, it says, you shall take delight in the Lord. यशया 58.14 में कहता है, तो तु यहुआ के कारण सुखी होगा. Nehemiah 8.10 says, the joy of the Lord is your strength. और नहम्या 8.10 में लिखा है और वो कहता है, यहुआ का आनन तुम्हारा द्रिडगड है. I know the Lord will give you the joy of the Holy Spirit from this time on in an increasing measure. जानती हूँ कि अप से लेकर के आने वाले समय में परमेश्वर आपको बढ़ते वह रूप में पवितरात्मा का आनन देगा. You will become like Mary, who chose to spend time with Jesus, whom she loved because she delighted in Him. और आप मर्यम की तरह बन जाएंगे जिसने ये चुना कि वो ईशु के पास बैठे क्योंकि वो उसमें आनन पाती तुम्हारा प्रभू में सुखी होना जो है आपके सच-मुच में उस चरित्र को बदल देता है. प्रभू में आनन्दित होना जो है हमारे पाप में वैसन को खतम करता है. बजन सेता 97 में वचन 10 में बाइबल कहती है. तुम जो प्रभू से प्रेम करते हो बुराई से घिना करो. जब हम बुराई से घ्रिना करेंगे तो हम सच-मुच में परमेश्वर की उपस्तिती का आनन्द ले पाएंगे. और हमें अपना हिस्सा करना है कि हम प्रभू में आनन्दित हों. और तब प्रमेश्वर अपने हिस्से को पूरा करेगा कि वो हमारे हिर्दय की लालसाओं को त्रिप्त करेए. और तब आपके पुकारने के पहले ही प्रभू जो है उत्तर दे देंगे. जब आप कहे ही रहे हों उसी समय पर मेश्वर जो है आपको सुन लेंगे. वैसे ही एक बहन है दिव्या जिनके पास एक बहुत ही सुन्दर गवाही है. बहन जो है कोईंबतूर से है. उनका गरपात हो गया था. और साथ ही वो आर्थिक समस्याओं से भी गुजर रही थी. और 10 अपरेल को जब पती पतनी दोनों ही बेथिस्दा प्रेयर सेंटर में प्रार्तना के लिए आए. तो वहां उन्होंने आश्च सभा में भाग लिया. और प्रार्तना के समये. जब मैं प्रार्तना कर रही थी कि लोग जहें पवितरात्मा से भर जाए. उन्ह दोनों नहीं पवितरात्मा का भी शेक पाया. और उसी समय से उनके जीवन में सब कुछ बदल गया. जो बहन थी वो पूरी तरह से ठीक हो गई. और ईश्वन ने पती को अच्छी नौकरी के आशिश थी. और परमेश्वर उनकी साहता की के उनके बड़े-बड़े करजे जो है वो चुकता कर दें. और अब दिव्यार उसके पती के पास एक बहुत ही सुन्दर लड़की भी है. आज वो परमेश्वर के बहुत ही आभारी हैं और दोनों ही जो हैं. अब पवितरात्मा के आनन्द के साथ अपना जीवन जी रहे हैं. बिल्कुल वैसे ही परमेश्वर करें कि आप भी अपने पारिवारिक जीवन का आनन्द लेने पाएं. आप सच्मुच में परमेश्वर में आनन्दित होंगे. और तब आपके सारे हिर्दय की लालसाएं जो हैं वो पूरी हो जाएंगी. आपके सारे पाप में व्यसन जो हैं वो आपको छोड़ कर चले जाएंगे. और परमेश्वर आपको आज़ाद करेंगे. पिताजी आपके बच्चों के उपर आपका हाथ आजाए ताकि आप उन्हें पवित्रात्म का आनन्द हैं. हो सकता है उन्होंने अपने प्रियों के प्रेम को खो दिया है. पिताजी होने दे हैं कि अभी भी आपका आनन उन्के हिर्दियों को भर दे प्रभू. हो सकता है उन्होंने अपने गर्ब ही अपने बच्चों को खो दिया है. हो सकता है एक के बाद एक उनके गर्ब पात हुए हो. इसी समय आपका हाथ उनके उपर आए प्रभू कि वो उन्हें एक संतान दे. और यह इनाम उन्हें इसी समय दिया जाए प्रभू जी. पवित्रात्मा उनकी साहता करे कि अभी वो गर्बधारन करने पाए. हर एक गर्ब जो गर्बधारन नहीं कर पाता था इसी समय वो गर्बधारन करने पाए. उन्हें एक संतान के साथ आशिष ने प्रभू. और पिता जी होने दे कि आपने उनके लिए जो आशिष है रखी है उन सब का वो आनन लेने पाए. प्रभू जी आप उनको जीवन साथ ही प्रदान करे रहा. और इसी घड़ी प्रभू जी उनके सारे करजे जो है वो खत्म हो जाए. आपका हाथ प्रभू जी उनके लिए यही करने वाला हो. अपने बच्चों को आप आर्थिक रूप से संपन्न करे प्रभू जी. और प्रभू जी जिस आशिश की वो बहुत समय से प्रतिक्षा कर रहे हैं, वो सारी आशिश हैं उनकी जीवन में आ जाए. हे प्रभू उनके हिर्दय की हर एक लालसाओं को आप तृप करे. आप तृप करे एशु के नाम में आमीन. प्रियमित्रो परमेश्वर आपको आशिश दे. मैं आपको बड़े आरनंद के साथ आवंत्रित करती हूं कि आप प्रेयर टावर में होने वाले हरे एक सभाव में आकर भाग ले. हर एक मंगलवार को हम वहां महलाओं का उप्वास प्रारत्न रखते हैं. आप भी आकरके इस संगती में जुणैं और परमेश्वर से एक चमतकार को प्राप करें. प्रेमित्रो परमेश्वर आप सब को आशिश दे. मेरे बहुमली दोस्तों, हम एक विशेश प्रात्न सत्र करने वाले हैं बेच्टा प्राइर सेंटर जो की कारुनिया नगर को आशिवर में हैं. हम प्रात्न करेंगे कि परमेश्वर आपके दुखों को आनन्द में बदल दे. और इसलिए अपने पूरे परिवार के सदस्यों के साथ आईए. कि परमेश्वर उनके आसूं को पोच दे और उनके लिए चमतकार करें. वहाँ पर आने वाले हर एक व्यक्ती के उपर हम हात रखते हैं और ईशु के नाम में परात्ना करते हैं. यशु का हाथ उन पर आए. वह आप पर आएगा. और आप वापस जाएंगे और आपके दुख आनन में बदल जाएंगे. आप आकर वहाँ पर रह सकते हैं. भूजन की वेवस्ता वहाँ पर उपलब्ध है. कोएमबटूर शहर से यातायात के साधन भी उपलब्ध है. बस आईए. क्रीन के नंबर पर फोन कीजे और वह आपको सारी जानकारी देंगे. डॉक्टर पॉल दिनकरन और इनका परिवार व्यक्तिगत रीटी से आपको न्योटा देते हैं. कि बैठत सदा बलेसिंग मीटिंग कारविन्यानगर कोएमबटूर में आएं. तारीख है रवीवार साथ जुलाई. समय है दो पहर दो बजे. अधिक जानकारी के लिए हमसे संपर कर सकते हैं. 94878-466-01 पर तुरंत संपर कीजिए.